नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। यूपी टीजीटी 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट 155 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला प्रैक्टिस सेट एक सौ चौवन तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है यूपी टीजीटी इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी पिछले आप एक सौ चौवन प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें, बाजार नियंत्रण नीति के द्वारा अलाउद्दीन क्या चाहता था? गरीबों की मदद करना, विदेशी व्यापार को बढ़ावा देना, या आंतरिक साधनों को जुटाना, या एक बड़ी सेना कायम रखना। तो बाजार नियंत्रण नीति के द्वारा अलाउद्दीन खिलजी क्या चाहता था? तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, एक बड़ी सेना कायम रखना। डी सही होगा इसमें, एक बड़ी सेना कायम रखना। क्वेश्चन नंबर दो है, फिरोज तुगलक ने क्या किया था? जागीर प्रथा का पुनरुत्थान किया, मंगोलों को हराया, या दक्षिण को पुनः जीता, या उपयुक्त सभी कार्य किए। तो फिरोज तुगलक ने जो है जागीर प्रथा का पुनरुत्थान किया था, पुनरुत्थान किया था जागीर प्रथा का, यानी फिर से शुरू किया था जागीरदारी प्रथा। क्वेश्चन नंबर तीन है, अमीर खुसरो किसका समकालीन था? बलबन का, अलाउद्दीन खिलजी का, गयासुद्दीन तुगलक का, या इन सभी का? तो अमीर खुसरो जो है किसका समकालीन था? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, इन सभी का। बलबन का भी था, अलाउद्दीन खिलजी का भी, गयासुद्दीन तुगलक का भी। तो डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार है, बहमनी किसके ऊपर राज्य करते थे? बहमनी साम्राज्य यानी बहमनी किनके ऊपर राज्य करते थे? गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर, या केरले, गुलबर्गा और बरार, या दौलताबाद, बरार, बीदर, या केवल बरार और बीदर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर। बहमनी साम्राज्य किनके ऊपर साम्राज्य यानी राज्य करते थे? तो गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर। बहमनी साम्राज्य के अगर संस्थापक की बात करें तो इसका संस्थापक था अलाउद्दीन हसन बहमन शाह, और इसमें चार प्रांत में विभाजित किया था। यही चार प्रांत है, गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर।
क्वेश्चन नंबर पांच है, कोंटी, पेस, नुनीज और मुनुक्की ये सभी कौन थे? गोवा के राज्यपाल थे या विदेशी पर्यटक थे या डच व्यापारी थे या पुर्तगाली सेनापति थे? तो इसमें आपका राइट आंसर होगा बी, विदेशी पर्यटक थे। कोंटी यानी इसका पूरा नाम था निकोलो कोंटी और ये इटली का यात्री था और ये जो है देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था, जो विजयनगर साम्राज्य के शासक थे। इसके बाद पेस, पेस की बात करें तो पेस का पूरा नाम था डोमिंगो पेइस, ये पुर्तगाल का निवासी था और यह आया था कृष्णदेव राय के शासनकाल में, कृष्ण देव राय के शासनकाल में आया था। नूनीज की अगर बात करें, इसका नाम पूरा नाम था फर्नाओ नूनीज और ये पुर्तगाली यात्री था और यह आया था अच्युत देवराय, विजयनगर के शासक थे भी, अच्युत देवराय के शासनकाल में। और लास्ट में मनुकी, या इसी को मनुची के नाम से भी जाना जाता है, तो ये इटली का निवासी था और औरंगजेब के शासनकाल में आया था ये। क्वेश्चन नंबर छः है, विजयनगर प्रशासन में शिष्ट क्या था? विजयनगर प्रशासन में शिष्ट पूछ रहा है, शिष्ट ये सब ध्यान दीजिएगा। शिष्ट क्या था? भू राजस्व, तीर्थ यात्रा कर, वाणिज्य कर या आबकारी कर। तो विजयनगर साम्राज्य में शिष्ट क्या था? तो शिष्ट जो है एक प्रकार का भू राजस्व था, जो विजयनगर राज्य में जो है नगद भू राजस्व को शिष्ट कहा जाता था। तो एक प्रकार का भू राजस्व था शिष्ट। क्वेश्चन नंबर सात है, भक्ति संतों ने क्या प्रचार किया? भक्ति संतों ने क्या प्रचार किया? स्त्री तथा पुरुष की समानता, जाति प्रथा का उन्मूलन या विधवा पुनर्विवाह या उपयुक्त सभी। तो भक्ति संतों ने क्या प्रचार किया था? तो भक्ति संतों द्वारा प्रचार किया गया था जाति प्रथा का उन्मूलन। बी सही होगा इसमें, जाति प्रथा का उन्मूलन। क्वेश्चन नंबर आठ है, सल्तनत काल में कला और स्थापत्य कला किनके मिश्रण थे? सल्तनत काल में कला और स्थापत्य कला किनके मिश्रण थे? रोम और भारत की शैली का, अरबी और फारसी शैली का, भारतीय और इस्लामी शैली का या उपयुक्त सभी का। तो इसमें आपका राइट आंसर है सल्तनत काल की जो स्थापत्य कला है वो किसका मिश्रण है? तो ये है भारतीय और इस्लामी शैली का। सी इसका राइट आंसर होगा, भारतीय और इस्लामी शैली का।
क्वेश्चन नंबर नौ है, अलाई दरवाजा कहाँ पर है? अलाई दरवाजा कहाँ पर है? कुतुब मीनार के पास या दौलताबाद में या फतेहपुर सीकरी या आगरा में? तो अलाई दरवाजा कहाँ पर है? तो ये है कुतुब मीनार के समीप है, ये सही होगा। और इसका निर्माण करवाया था अलाउद्दीन खिलजी द्वारा। अलाई दरवाजा अलाउद्दीन खिलजी ने कराया था इसका निर्माण। क्वेश्चन नंबर दस है, सामूगढ़ की लड़ाई किससे संबंधित थी? सामूगढ़ की जो लड़ाई थी किससे संबंधित थी? मुगल अफगान की शक्ति स्पर्धा से, या मराठों की स्वाधीनता संग्राम से, या शाहजहां के शासनकाल में उत्तराधिकारी के युद्ध से, या मुगल राजपूत प्रतिद्वंदिता से? तो सामूगढ़ की लड़ाई किससे संबंधित थी? तो ये संबंधित थी शाहजहां के शासनकाल में उत्तराधिकारी के युद्ध से, उत्तराधिकारी के युद्ध से। और उत्तराधिकारी में ये युद्ध हुआ था दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, औरंगजेब के बारे में एक गलत कथन बताइए। तो औरंगजेब के बारे में एक गलत कथन बताना है, कौन से इसमें कथन गलत है? उसने सीमावर्ती लड़ाइयां लड़ी, उसने मराठों से संघर्ष नहीं किया, उसने सतनामी विद्रोह का दमन किया, समानता उसने राजपूतों पर विश्वास नहीं किया। तो इसमें गलत कथन आपका बी है, उसने मराठों से संघर्ष नहीं किया, यानी मराठों से संघर्ष किया था, यहाँ पर दिया नहीं, तो ये कथन आपका औरंगजेब के परिप्रेक्ष्य में गलत है। तो बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, शिवाजी ने क्या किया? शिवाजी ने क्या किया? जागीर प्रथा का अंत किया, या जमींदारों के द्वारा भूराजस्व संग्रह किया, या अपनी सेना में यूरोपियों की नियुक्ति की, या पुर्तगालियों से कोई संबंध नहीं रखा। तो शिवाजी ने क्या किया था ये पूछा जा रहा है इसमें। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी शिवाजी ने जो है जागीर प्रथा का अंत किया था, जागीर प्रथा का अंत कर दिया। अब किस लिए अंत किया गया? क्योंकि उनके द्वारा जो भूमि एवं उपज के सर्वेक्षण कराने पर जो भूस्वामी होते थे, यानी भूमि का मालिक, उनको स्वतंत्र गतिविधियों पर नियंत्रण लगाने से ऐसी संभावना के संकेत मिलते थे, इसलिए जो है जागीर प्रथा का ये अंत किए थे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अमल गुजार किससे संबंधित था? अमल गुजार ये शब्द है, अमल गुजार किससे संबंधित था? डाक प्रशासन से, सेना प्रशासन से, भू राजस्व प्रशासन से या पुलिस प्रशासन से? तो अमल गुजार किससे संबंधित था? तो ये था भू राजस्व प्रशासन से, भू राजस्व प्रशासन से। तो अमल गुजार या इसी को फौजदार भी कहा जाता था, जो मुगल काल में जिले का प्रमुख अधिकारी होता था और इसका मुख्य जो कार्य होता था भू राजस्व वसूली से था मुख्य कार्य इसका। तो इसमें आपका राइट आंसर सी होगा, भू राजस्व प्रशासन।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, अकबर के द्वारा नियुक्त कानूनगो क्या करते थे? अकबर के द्वारा नियुक्त कानूनगो क्या करते थे? राजस्व जमा करते थे, सेना का नेतृत्व करते थे, या विवाद सुलझाते थे, या मस्जिद की रक्षा करते थे? तो कानूनगो का क्या कार्य था अकबर के द्वारा जो नियुक्त किए गए थे? इनका कार्य था राजस्व जमा करते थे। ये सही होगा इसमें, राजस्व जमा करते थे। कानूनगो जो है परगने के पटवारियों का प्रधान होता था और इसका मुख्य कार्य ही था जिसे लगान और भूमि कृषि संबंधी कार्य देखता था ये। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, पर्सी ब्राउन ने किसके बारे में लिखा है? मुगल सेना के, मुगल प्रशासन, मुगल स्थापत्य कला या मुगल कृषि व्यवस्था? तो पर्सी ब्राउन द्वारा किसके बारे में लिखा गया है? तो ये लिखे हैं मुगल स्थापत्य कला के बारे में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, तबकात नासरी किसकी रचना है? तबकात नासरी किसकी रचना है? जियाउद्दीन बर्नी, इब्न बतूता, मिनहाज या इनमें से किसी का नहीं। तबकात नासरी जो है एक ऐतिहासिक ग्रंथ है और इसके रचनाकार हैं मिनहाज। क्या नाम है? मिनहाज। और यह तबकात नासरी जो है मिनहाज ने जो है सुल्तान नसरुद्दीन महमूद को भेंट की थी इस रचना को। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, ग्रांट डफ ने किसका इतिहास लिखा है? सिखों का, मराठों का, राजपूतों का या पठानों का? तो ग्रांट डफ ने जो है मराठों का इतिहास लिखा है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, अकबर के दक्षिण के सूबे, सबे नहीं यहाँ पर सूबे पढ़िएगा इसको, अकबर के दक्षिण के सूबे कौन कौन थे? अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा या अहमदनगर, बरार और खानदेश, या बरार, बीजापुर, गोलकुंडा या बीजापुर, खानदेश, बरार। तो अकबर के दक्षिण के सूबे कौन कौन थे? तो इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, अहमदनगर, बरार और खानदेश, ये सब अकबर के सूबे थे यानी प्रांत थे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, शेर शाह के भूमि प्रशासन के बारे में एक गलत कथन बताइए। दिया है जमींदारों के साथ बंदोबस्त किया गया था, किराए में छूट दी गई थी, या भूमि का विभाजन उत्पादन के आधार पर किया गया था, या भूमि के सर्वेक्षण के बाद बंदोबस्त किया जाता था। तो इसमें कौन सा जो है गलत कथन है शेरशाह के भूमि प्रशासन संबंधित शब्द में? तो इसमें आपका गलत है ए, यानी जमींदारों के साथ बंदोबस्त किया गया था। तो शेरशाह सूरी जो है जमींदारी प्रथा को समाप्त किया था, ये जमींदारों के साथ नहीं था, एक प्रकार की रैयतवाड़ी प्रथा आधारित थी जो किसानों से सीधे वसूला जाता था। तो जमींदारों के बंदोबस्त ये नहीं किया था। तो यही कथन शेरशाह सूरी के भूमि प्रशासन के बारे में गलत है। क्वेश्चन नंबर बीस है और अंतिम क्वेश्चन है, अकबर के बारे में एक सही कथन बताइए। तो इसमें सही बताना है, अकबर के बारे में एक सही कथन बताइए। दिया है उसने कंधार को अविजित छोड़ दिया, उसने पूरे दक्षिण भारत पर विजय प्राप्त की, उसने दीन इलाही को राजधर्म बनाया, वह उलेमा के प्रभाव को नियंत्रित करना चाहता था।
तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, वह उलेमा के प्रभाव को नियंत्रित करना चाहता था। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।